हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आपका दोस्त सम्यक। मैं आज आपको बताने वाला हूँ Lucknow की ट्रिप आप कम टाइम में सारी जगह कैसे कवर अप कर सकते हैं और कम से कम किस बजट में आप घूम सकते हैं। तो मैं आप मेरे साथ बने रहिए, लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। देखते हैं अब कि यहाँ पे हमारे घूमने के लिए क्या-क्या जो पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन से क्या-क्या प्लेसेस हैं। जैसे यहाँ बड़ा इमामबाड़ा, छोटा इमामबाड़ा, हजरतगंज, क्लॉक टावर और ऐसे बहुत सारे प्लेसेस यहाँ पे हमें घूमने के लिए अवेलेबल हैं, जिसको हम एक दिन में घूम सकते हैं। छोटा इमामबाड़ा, बड़ा इमामबाड़ा, ये बहुत ही बहुत बड़े प्लेसेस हैं। यहाँ पे एक दिन में पूरा घूमना पॉसिबल नहीं है, इसलिए जो मेन पॉइंट ऑफ अट्रैक्शंस होते हैं यहाँ पर हम जाकर विज़िट करते हैं। जो हाथी गार्डन है हमारा, हाथी गार्डन भी बहुत ही बड़ा गार्डन है। जनेश्वरी पार्क है हमारा, बहुत ही बड़ा पार्क है, जिसको पूरा घूमने के लिए हमें व्हीकल से घूमना पड़ता है, उसके लिए भी हमें दो से तीन घंटे पूरे लगते हैं। आप जैसे देख रहे हैं बड़ा इमामबाड़ा, इसका जो गेट ही है वो पॉइंट ऑफ अट्रैक्शंस है। यहाँ पे हमें देखने के लिए आप देखेंगे तो बहुत ही बड़ा गेट है, बहुत ही विशाल गेट है, जो Lucknow में बहुत ही जगह से दिखता है। हुसैनाबाद क्लॉक टावर जो है, क्लॉक टावर एक बहुत ही यूनिक टाइप का, बहुत ही एंटिक क्लॉक टावर है, जो कि मैंने कहीं नहीं देखा है। और ये जो हाथी गार्डन है ये भी बहुत नीट एंड क्लीन, बहुत ही अच्छा प्लेस है घूमने के लिए। जो आप ये सुंदर सा बहुत ही अच्छा मनोरम गेट देख पा रहे हैं, ये रूमी दरवाज़ा है। रूमी दरवाजे में आप देख सकते हैं बहुत ही बड़ा, बहुत ही पुराना दरवाज़ा है, राजा महाराजाओं के वक्त का बनाया हुआ। लेकिन आप इसमें बनी हुई कलाकृतियाँ, इसमें बनी हुई जो भी आकृतियाँ हैं वो सब आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हैं। ये हम छोटा इमामबाड़ा देख रहे हैं जी, देख सकते हैं ये कितना पुराना है, पर इसकी फिनिशिंग, इसका कलर सभी कुछ डैमेज हो रही हैं चीज़ें, हिस्टोरिकल चीज़ है, पर आप देख सकते हैं फिर भी कितनी अच्छी है। आज के टाइम पे ये सभी कुछ चीज़ें बनाना पॉसिबल ही नहीं है। गाइज़ ये हम देख रहे हैं सामने जो दिख रहा है ये रूमी दरवाज़ा से, ये यहाँ से आते जाते सभी व्हीकल और हर पर्सन को निकलने में बहुत ही अच्छा फील आता है कि हमारी सिटी की। आप देखेंगे तो हुसैनाबाद क्लॉक क्लॉक टावर हमारे सामने है। हुसैनाबाद क्लॉक टावर भी एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसके आसपास बने हुए बहुत सारी बिल्डिंगें, इमारतें, सभी कुछ सेम रेड कलर से बना हुआ है। दोस्तों मैं jabalpur से हूँ। मैंने मेरा सफ़र jabalpur एमपी से शुरू किया था। jabalpur एमपी से मैं इवनिंग पे साढ़े नौ बजे बैठकर Lucknow पहुँचा था। सुबह साढ़े नौ दस बजे मैं Lucknow सिटी पहुँच गया था। Lucknow सिटी पहुँचने के बाद मैंने तुरंत से कैब बुक करने के बाद घूमना शुरू किया। घूमते घूमते मैंने शाम को साढ़े पाँच बजे मेरा वापस का ट्रेन था। मैंने सारा कुछ पूरा दिन में ही सुबह से लेकर शाम तक में सब घूम लिया था। अभी आप देख सकते हैं हमारे सामने हम विधानसभा भवन से गुजर रहे हैं। योगी जी का राज्य यहाँ पर ये आप देख सकते हैं हमारे सामने हाथी गार्डन है। ये भी बहुत नीट एंड क्लीन बहुत ही अच्छी प्लेस है। हाथी गार्डन में जाने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है हमें। आप देख सकते हैं सामने एक हाथी का पूरा रेड पत्थर से बना हुआ एक स्ट्रक्चर रखा हुआ है। इस गार्डन के अंदर पे पूरे में सेम ऐसे हाथी हाथी सभी जगह बने हुए हैं और बहुत ही क्लीन एरिया है ये Lucknow का। मुझे यहाँ जाने के बाद बहुत ही अच्छा फील आया कि ऐसी सिटी मेरी jabalpur तो बिल्कुल भी क्लीन नहीं है, पर मुझे यहाँ पर ये नीट एंड क्लीन और सारी चीज़ें देख करके बहुत अच्छा लगा। जनेश्वर जनेश्वर पार्क है। जनेश्वर पार्क भी बहुत ही अच्छा प्लेस है। ये बहुत ही बड़ा रिवर है। रिवर पे बहुत ही अच्छा ब्रिज बना हुआ है। जनेश्वर पार्क में भी सभी टाइप के जो भी पेड़ पौधे होते हैं सभी कुछ है। पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन, बहुत सारी पिक्चर्स की शूटिंग भी यहाँ से हुई है। Lucknow का ट्रिप बहुत ही अच्छा था गाइस, आप सभी लोग भी एक बार जाएं। तो मैं बिल्कुल नया था, पर मुझे वहाँ पर दो भाई लोग मिले जिनके साथ पे मैं घूमा। मुझे जनेश्वर पार्क में भाई लोग मिले थे, इन्होंने मुझे फन मॉल और फिनिक्स मॉल, जो जो भी मॉल है मुझे दिखाया। यहाँ पर ये फाउंटेन था, बहुत ही सुंदर फाउंटेन था। जब ये चलता था बहुत ही अच्छा लगता था। गाइज़ मैं आपको बताऊँ, मेरा बजट, मेरा ट्रिप बहुत ही फ्रेंडली, मतलब पॉकेट फ्रेंडली था। बहुत ही कम बजट में आप लोग यहाँ से घूम कर आ। मुझे तो टिकट्स अवेलेबल नहीं हुआ था, मुझे टिकट्स लेने में टफ हुआ था, तो मेरा trip around six to seven thousand में कंप्लीट हुआ था। पर आप ये ट्रिप पूरा गाइस पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिए। Thank you.